नमस्कार दोस्तों है एपी नियूवर्ट नया साल आपके जीवन में खुब सारी खुसिया लेके आए इस वर की कुल्पा हमें साथ पे बनी रहे आप यसे ही उन्नती के सिखर पर रहे इसे ही मेरी और मेरे परिवार के ओर से आपको और आपके परिवार को धेर सारी सोग काम है दोस्तों आप भी आगे बढ़िए और दूसरों के भी बढ़ाई एक दूसरे का हेल्प करें और सच का साथ दे दोस्तों आज मैं आपके लिए लेका हूँ जो आजकल मार्केट में जो नोकिया कंपनी के जो कीपेर वाले मोबाल यूज होता है जिसमें बारा पिट का जो यूज किया जाता है यह मैंने आपको यह वीडियो के माधियम से बादानी का कोशिश किया है दोस्तों यह वीडियो प्रसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिएगा और यह चैनल को भी तक आपने सब्क्राइब्स नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल बटन पेज जो सब सब्क्राइब्स कर लें ताकि मैं आने वाले हर एक वीडियो आप तक पहुंचा सकूँ फिलहाल पेशें आपके सामने यह डिस्प्ले फोल्ट सोल्यूसर्ट अस सब्क्राइबर नमस्कार दोस्तों अभी मेरे पास एक नोकिया का आप देख सकते हो फोल यह मॉपायल में अब धी कस्टों मने मुझे दिया हुअ है यह चनल करते तब मोबाईल में डिस्पले पे कुछ ग्राफिक दिखाई नहीं दे रहा है मैं किपेड का कोई स्वीच प्रेस कर रहा हूँ तो उसका होई सुनाई दे रहा है देखो तो उसका मतलब यह हुआ कि यह मोबाइल अभी ओन कंडिशन में है फिर भी डिस्प्ले पे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है इस तरह से कभी भी कोई मोबाइल ओन है लेकिन डिस्प्ले पे कुछ ग्राफिक या तो लाइट नहीं दिखाई दे रहा है तो आपको यह फोल्ट किस तरह से चेक करना है यह मैं आपको आज बताने वाला हूँ तो चलिए हम जानते हैं कि इसमें किस तरह से यह फोल्ट को सॉल्ट किया जाता है तो सबसे पहले हम उसका जो बेटरी है उसको रिमूट कर देंगे ये मॉबाइल को डिसेंबलिंग कर देंगे देखो आप देख सकते हो ये अभी मैंने ये मॉबाइल में बोडी से अलग कर दिया है ये देख सकते हो इस तरह से तो ये मॉबाइल को जब हम ओन करते हैं देखते हैं ओन करके पाउर स्विट प्रेस करने के देखो यह मोबाइल अभी हो नो हो रहा है लेकिन डिस्प्ले पे कुछ ग्राफिक भी नहीं आ रहा है और उसमें लाइट भी नहीं आ रहा है तो आईए एक बार देख लेते हैं यह हमारा डिस्प्ले का फोल्ट है यह बोड में सरकीट में तो सबसे पहले इस तहर से कभी फोल्ट आए तो आपको क्या करना है सबसे पहले यह बोड को आपको सही तरह किसे टेस्ट करना है कहीं water damage तो नहीं है तो अभी तो यह mobile कहीं water damage नहीं है अभी यह face लगता है तो आपको क्या करना है display एक बार देख लेना है कि display का कोई fault नहीं न देखो तो यह उपर वाला जो भाग है वो मैंने निकाल दिया अभी यह display ओरिजनल कंपनी का ही है देखो किसे ने अभी उसको replace भ यह display belt तूट जाने का देखो तो आपको एक बार ये भी check कर लेना है कि इसका belt कहीं तूटा हुआ नहीं ना तो इसके लिए आपको इस तरह से करना है देखो आप देख सकते हो यह fault हमारे display belt तूटने से की वज़़ से ही यह है देखो मैं आपको थोड़ा और नजदीक से बता पर आए देखो मैं तोड़ा और नजदीक से आपको बताना चाहूंगा तो इस तरह से यह बेल्ट टूटा हुआ है झाल को बताना चाहूंगा हुआ पर नहां तरह से यह बंपू हुआ हुआरा नहीं ही बता हुआ का सुझा हुआ आपको इस ऄashक में लीकानीनोग कर देखो श ann tuna आपको प्लूटा है जएतार अरब वाêं तुमझार क59 और प्राह gorबाना जए डे यहँखा हुआा झाल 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 डाटा आउटपूट इधर मिलता है और यह आप देखोगे ग्यारा नंबर तो रिसेट के लिए होता है जहां 1.8 वल्टेज आपको मिल जाएगे और बारा नंबर है ओ फिर से जी एन डी ग्राउन के लिए होता है तो यह जो चारो पीन मैंने आपको बताया ओ प्रोसेसर से यह चारो सिगनल लाइन है यह दोनों उसका सप्लाइ लाइन है वह उसका लाइट है और यह तीन नंबर उसका नेगेटिव सप्लाइ के लिए है तो यह जो आपको पहले याद रखना यह आपको समद लेना है कि यह पिन किस तरह से किस चीज के लिए है उसके बाद जब आप कोई मोबाइल में LED आप LCD ओपन करोगे तब इसके नीचे मतलब कि इधर आप देखोगे तो इधर यह से तेरा पॉइंट आपको मिलेगे देखो इधर आप देख सकते हो तो यह पॉइ तो आप डाहिर की दधर जम पर भी करके हमारे मेन बोड से आप यह काम कर सकते हो तो आई एक बार में यह तिरा जो पीन है मैं बता देता हूं यह किसए होता है देखोगे इसको में इधर ऑग कर लेता हूं जो हमारा निय्क यह में इधर मैंने ये टोटल तेरा पीन बना दिया है एक दो तीन चार आज छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा और तेरा देखिए उसमें से ये जो अभी मैंने आपको इधर ड्रोब करके बताया ओ इधर का जो तेरा पीन है वो मैंने आपको बताया अब ये किस चीज़ के लिए वो मैं आपको बता देता हूँ तो ये जो पीन है एक नमबर ओ डिस्प्ले के लिए LED सोरी LED प्लास वोल्टेज के लिए है ये जो दो नमबर है वो LED माइनस वोल्टेज के लिए है नेगिटी सप्लाई के लिए ये जो तीन नमबर वाला लाइन है ये तीन नमबर वो डिस्प्ले के सिग्नल RST reset के लिए है डिस्प्ले जो ये लाइन ये 11 नमबर पे ही है उसके बाद ये चार नमबर देखोगे तो SCS डाटा के लिए है जो अभी आप इदर देख सकते हो इदर 10 नमबर पे ही है उसके बाद पाच नमबर जो है इस डाटा के लिए है जो इदर है देखो ये आठ नमबर पे उसके बाद ये छे नमबर NC होता है NC मतलब no connection उसका कोई यूज नहीं होता है उसके बाद आप साथ नमबर देखोगे clock signal होता है जो इदर आप देख सकते हो ये साथ नमबर पे उसके बाद आठ नमबर होता है वो मेन इसका supply pin होता है जो VDD मतलब की 2.8 voltage इदर आपको मिल जाएगे उसके बाद 9 नमबर उसका negative supply ग्राउंड GND के लिए होता है और 10 नमबर उसका आप देखोगे तो VDD1 मतलब 1.8 voltage और ये तिनों NC होते हैं इसका कोई use नहीं होता तो अभी मैंने आपको ये drawing करके बताया कि जो हमारा main circuit board है उसके इदर आप देख सकते हो ये 12 pin है ये मैंने इदर उसका layout आपको draw करके इदर बताया और इसका pin out भी बता दिया कि कौन सी pin है वो किस चीज के लिए उसका पुरा आपको detail बताया उसके बाद जो आप original display अगर उसमें से उठाते हो तो ये जो display के नीचे जैसे कि ये जो display है इदर आप देखोगे तो इदर तेरा point इदर दिखाई दे रहा है तो इसका अभी मैंने आपको इदर pin out trace करके आपको बताया है तो आपको क्या करना है ये जो circuit board है यहाँ से इदर सब direct jumper कर देना है तो ये आपका problem solve हो जाएगा सबसे पहले जिदर जंपर करना होता है वहाँ हम कि ये थोड़ा अपना पेस्ट लगा देंगे इसके बाद इदर ये से थोड़ा solider कर देंगे देखो इमने नेप कर दिया अब सब जंपर इदर लगा देंगे देखो ये एक jumper में ने लिया और हम लगाएंगे अपने ये एक नंबर से नहीं लेकिन दो नंबर से कि कि एक नंबर ग्राउन है तो ground तो common कोई भी एक हम ले लेते तो भी चलेगा इमें नहीं लगा दिया एक नमबर वाला देखा थोड़ा मैं नजदीक से देखाना चाहूँगा यह आप देख सकते हो उसके बाद दुसरा लगाएंगे इबी मेंने लगा दिया उसके बाद तीसरा लगाएंगे यह आप देख सकते हो देखो मैंने यह पूरे सारे जमपर कर लिये अभी देखो अब हम यही जमपर अपने डिस्प्ले में लगा के देखते है कि हमारा डिस्प्ले में ग्राफिक आ रहा है कि नहीं देखो तो यह आप देख सकते हो देखो मैंने अभी यह सब जमपर कर दिया इना मगुआ आप ato है इता पहरा निधर मिया द्तु आकर हम यह पूरा सब जम्पर है और स्वर्पली पर लगना के देखते हैं तो यह रहा हमारा डिस्प्ले अब मैं आपको एक एक जंपर करके लगा के बताता हूं देखो किस तरह से यह जो मैंने आपको बताया इस तरह किसे हम यह पुरा जंपर करके देखते हैं करके देखते हैं करके देखते हैं तो देखो यह मैंने सही तरीके से यह जंपर लगा दिया है देखो आप देख सकते हो यह पुरा जो सब फीन था उसका सब यह सही जंपर आपको करना होता है तो इस तरह से यह जंपर किया जाता है इस थाच के जो यह बड़ा पीर वाले जो ओरिजिनल डिस्पले है उसके नीचे इदर इससे प्रिंड दिया होता है देखो यह मैंने अभी जंपर किया है इस तरह से आप भी कभी भी यह मुबाल में जब बेल टुट जाए तो आप एससे जंपर करके अपना डिस्पले है तो आप रिपेर कर सकोगे तो एक बार यह मुबाइल को फिर से हम फिट करके भी देख लेते हैं देखो तो आईए हम यह सरकीट को अब उसके जो बोडी है उसमें फिट करके भी देख लेते हैं तो आपके पास अगर इसता है कोई LCD का पॉर्ट आए तो आप इसको इसे ही जंपर करके उसको रिपेर कर सकते हो दोस्तों यह वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए वीडियो को सेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए क्योंकि मैं हमेशा आप के लिए ही इसे वीडियो लेके आता रह तब तक के लिए थेंक्यू धनियवाद जय हिन वंदे मात्रम